हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। साथियों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जो चर्चा आप तक पहुंचाने वाले हैं, या इस वीडियो को अगर आप हमारे आज देख रहे हैं तो इस वीडियो में जो हम चर्चा करेंगे जिस विषय पर, अगर हम ऐसा भी कह दें तो ये जो विषय है ये भी राशि परिवर्तन को ही लेकर के है चर्चा, और विषय है सूर्य देव का राशि परिवर्तन। तो प्रिय साथियों, सूर्य देव की हम आज बारह राशियों पर जब वो अपना राशि परिवर्तन करेंगे तो राशि परिवर्तन करने के उपरांत आप बारह लगन राशि के जातकों पर किस प्रकार के रिजल्ट्स देखने में आएंगे या किस प्रकार के परिणाम आपको उनसे प्राप्त होंगे, इसके विषय में बताएंगे। कब से कब तक वो रहेंगे, कहाँ रहेंगे, किस राशि में जाएंगे, किस राशि से निकलेंगे। और अभी क्योंकि वर्तमान में उनकी जो स्थिति है वो सही नहीं है, हमने आपको पहले भी जब बताया था कि भाई अप्रैल में ही वो मेष राशि में आए थे, कहने को तो अपनी उच्च राशि थी उनकी ये, लेकिन उच्च राशि में होते हुए भी उनके महाशत्रु और महापापी क्रूर ग्रह राहु जैसे ग्रह के साथ उनका संबंध बना, जिसके कारण ग्रहण दोष और पितृदोष जैसे बड़े दोष बन गए। बजाय इसके कि उसका लाभ मिलता सूर्यदेव की उच्च राशि में होने का सभी जातकों को, वो उसकी जगह लाभ की जगह और उसके दुष्प्रभाव जातकों को देखने में आए हैं और निश्चित रूप से आएंगे। जब इस प्रकार का योग बनता है तो ऐसे ही होता है। तो साथियों, इस इसकी चर्चा करें और आगे बढ़ें, इससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि हमारा जो वीडियो है, अगर ये आपको पसंद आता है तो आप अपने मित्रों के साथ इसको शेयर करें। और आपसे ये भी हमारा अनुरोध है कि देखिए, हमारे जो वीडियोज़ हैं आप उनको देखते तो हैं, पर अभी भी 80% जो हमारे व्यूअर्स हैं उन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर आपको हमारा एफर्ट अच्छा लगता है तो प्लीज़ ये सब्सक्राइब बटन जो है इसको आप प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। और आपके लिए तो देखिए ये फ्री है, लेकिन इससे हमारी बहुत मदद हो जाती है। तो साथियों, चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। सूर्यदेव से रिलेटेड चर्चा है ये, उनके राशि परिवर्तन को लेकर के चर्चा है ये। तो प्रिय साथियों, आप मेष लगन राशि के जो जातक हैं, यानी कि एरीज असेंडेंट बेस्ड जातक, आपके चार्ट में जो सूर्यदेव हैं वो पंचम भाव के लॉर्ड हैं, फिफ्थ हाउस के, त्रिकोण के स्वामी हैं। और ये अब वृषभ राशि में जब आएंगे पंद्रह मई से लेकर पंद्रह जून तक के लिए, तो आपके घर के, ये आपके चार्ट के सेकंड हाउस में आएंगे, द्वितीय भाव में, क्योंकि वृषभ राशि वहीं पर है। अब जब ये यहाँ पर आएंगे तो देखिए, एक तो सबसे पहली बात तो आपको बताएं, इनके आने पर धन का अगर आप कोई प्लानिंग कर रहे हैं अपने मनी को सेव करने की, पैसा कहीं इन्वेस्ट करने की, तो बहुत जल्दबाजी में निर्णय ना लें। पहली बात, किसी अच्छे एक्सपर्ट से एडवाइस लेकर के ही अपना पैसा इन्वेस्ट करें या सेव करें। जहाँ पर भी अगर आपको कोई एफडीआर वगैरह करना है तो भी किसी जहाँ पर भी आपको अच्छा रिटर्न मिले, पैसा आपका सिक्योर रहे, सेव रहे अच्छी तरह से, ऐसी जगह पर करें और किसी अच्छे एडवाइज़र से एडवाइस लेकर के ही करें। तो एक तो हम आपको ये यहाँ पर सुझाव हमारा रहेगा। दूसरी बात ये कि सूर्यदेव जब तक यहाँ रहेंगे, आपके जो घर के बुजुर्ग हैं बड़े, उनको भी आपका फर्ज बनता है कि उनको आप प्रसन्न रखें, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके आशीर्वाद में कुछ कमी महसूस हो रही है हमें, ग्रहों की स्थिति के आधार पर कह रहे हैं ये बात। तो आप अपने घर के बुजुर्गों को भी जरूर प्रसन्न रखें, कोशिश आपकी यही रहनी चाहिए। और देखिए, सबसे बड़ी बात आपको बता दें, क्योंकि बात सूर्यदेव को लेकर के हो रही है यहाँ पर, सूर्यदेव के राशि परिवर्तन को लेकर के, और सूर्यदेव अब जो वृषभ राशि में रहेंगे ये 15 मई से 15 जून तक, तो आपको किस प्रकार के परिणामों की प्राप्ति होने वाली है। तो देखिए, अगर आप अपने, मैंने जैसा कहा कि घर के बुजुर्गों से थोड़ा सा नाराज़गी झेलनी पड़ सकती है आपको, तो नाराज़गी ना झेलनी पड़े उसके लिए अगर आप अपने पिता या पिता समान कोई भी बुजुर्ग व्यक्ति हैं, अगर आप प्रातः उठ करके उनके पाँव छूते हैं तो समझ लीजिए कि सूर्यदेव का सीधा आपके ऊपर कृपा आती है। आप पाँव अपने पिता के छूते हैं, लेकिन कृपा सीधी मिलती है कहाँ से? सूर्यदेव से। तो ये कार्य भी आप, ये उपाय बहुत बड़ा और बहुत अच्छा उपाय है सूर्यदेव का, तो आप ये भी जरूर करें। अगर आप करेंगे, इसमें कुछ नहीं जाता। सुबह उठ करके घर के बड़े बुजुर्ग हैं जो पिता समान या पिता हैं, उनके आप पाँव छूते हैं तो इसमें कोई बुराई नहीं है। ये उपाय भी हो जाएगा और आपके ऊपर सूर्यदेव की कृपा भी आ जाएगी। साथ ही आपसे हम ये भी बताना चाहेंगे कि देखिए, जो घर के मेंबर्स हैं उनके साथ आप एक तो कटु शब्दों का इस्तेमाल ना करें, उनके साथ कोई ऐसी भाषा इस्तेमाल ना करें ताकि वो लोग आहत हों, तो इस बात का भी ध्यान रखें। कोशिश यही रखें कि वो ये एक तरीके से आप उनको ये एहसास कराएं कि भाई मैं आपका बहुत केयर करता हूँ, मुझे आप लोगों का बहुत ख्याल है और ये मेरी एक जिम्मेवारी भी है कि मैं आपका ख्याल रखूं। कुछ इस तरीके का आप उनको एहसास कराएं, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उससे एक माहौल भी अच्छा बनेगा और एक वातावरण भी अच्छा रहेगा और आपको भी अच्छा लगेगा।
साथ ही माह के अंत में जैसा मैंने कहा कि 7 जून से 15 जून के बीच में बुध भी साथ में रहेंगे, तो उस समय जो मार्केटिंग के लोग हैं मेष लगन राशि के, उनको कुछ अच्छी सक्सेस मिल सकती है, कुछ अच्छे ऑर्डर्स मिल सकते हैं उनको। वो जो 7 जून से 15 जून के बीच का पीरियड, हालांकि बहुत शॉर्ट पीरियड है ये, लेकिन अगर इसमें आप मार्केट से जुड़े हुए व्यक्ति हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है। या फिर अगर आप कोई मोटिवेशनल स्पीकर हैं या कहीं आप एजुकेशन से जुड़े हुए हैं, एजुकेशन फील्ड में हैं, कोई टीचर हैं, कोई प्रोफेसर हैं, तो भी आपके लिए ये सक्सेसफुल पीरियड रहेगा। जी हाँ, और आपको अंत में बता दें कि जब तक सूर्य वृषभ राशि में है, आप मेष लगन राशि के जातकों को इस बात का ध्यान रखना होगा कि आपके दांतों से संबंधित या आंखों से संबंधित कोई समस्या परेशान कर सकती है आपको, तो इसको लेकर के भी आप थोड़ा सचेत और सावधान रहिएगा। आगे बात करेंगे जो वृषभ लगन राशि के जातक हैं, यानी कि जो टॉरस असेंडेंट बेस्ड जातक हैं। आपका जो वृषभ लगन राशि के जातक हैं, आपके चार्ट में जो सूर्य हैं वो चतुर्थ भाव के लॉर्ड हैं, फोर्थ हाउस के लॉर्ड हैं, और ये लगन भाव में बैठेंगे आकर के 15 मई से लेकर 15 जून तक। तो देखिए, जब ये यहां पर आएंगे निश्चित रूप से आपके मान सम्मान में तो वृद्धि कराएंगे, और एक आपका व्यक्तित्व जो है वो ऐसा रहेगा जब तक सूर्यदेव यहां रहेंगे कि अगर आप जॉब करते हैं तो जॉब में भी जो आपके सीनियर्स हैं, जो आपके जूनियर्स हैं, जो आपके कलीग्स हैं, वो सब आपको रेस्पेक्ट पे करेंगे। एक तरीके से उनके दिल में आपके लिए रेस्पेक्ट एक जगह रहेगी सूर्यदेव के कारण, और आपकी बात को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाएगी। अगर कोई मीटिंग है, मीटिंग में आप बैठते हैं, वहां कुछ सजेशन दे रहे हैं, या वैसे ही कहीं किसी सीनियर के साथ बात कर रहे हैं या किसी जूनियर के साथ कर रहे हैं, तो आपकी बात को बहुत वेटे, वेट मिलेगा, वेटेज दिया जाएगा बाकी सभी के द्वारा। और आपको एक तरीके से इस तरीके से लोग लेंगे कि भाई ये इस व्यक्ति के पास काफ़ी अच्छा एक तरीके से अपना टैलेंट है, टैलेंटेड व्यक्ति है ये, और इससे जितना कुछ सीखा जाए उतना अच्छा। और आपकी जो दी हुई सजेशंस होंगी या जो टिप्स होंगी उनको वो इम्प्लीमेंट करेंगे, तो ये एक अच्छी स्थिति रहेगी। लेकिन दूसरी ओर सिक्के का जो दूसरा पहलू है वो ये है कि जो आपकी मैरिड लाइफ है, जी हाँ, मैरिड लाइफ में थोड़ी सी समस्या रहेगी, लेकिन अगर आपने मैरिड लाइफ को भी अच्छी तरीके से अपने जीवन साथी के साथ हैंडलिंग अच्छी रखी, बिहेवियर अच्छा रखा, तो चीज़ें काफ़ी जो हैं वैसे ही स्वतः ही समाप्त हो जाएंगी। जो उन जिनके कारण टेंशन हो सकती थी वो समाप्त हो जाएंगी। ये आप पर निर्भर करेगा। और दूसरी बात एक ये भी कहना चाहेंगे कि देखिए, ऑफिस की या कार्यालय की या फैक्ट्री की जहाँ पर भी आप कार्यरत हैं या कार्य करते हैं, वहाँ की टेंशन घर में लेकर के बिल्कुल ना आए। अगर आप वहाँ की टेंशन घर में लेकर के आएंगे तो निश्चित रूप से तनाव पैदा होगा। तो आप इन चीज़ों से बचने की कोशिश करें। आगे बात करेंगे मिथुन लगन राशि के जातकों के विषय में। जो आप मिथुन लगन राशि के जातक हैं, आपके चार्ट में सूर्य देव जो हैं वो थर्ड हाउस के लॉर्ड हैं, तृतीय भाव के स्वामी हैं, और ये 15 मई से 15 जून के बीच में कहाँ बैठेंगे जाकर के? द्वादश भाव में, वहीं पर वृषभ राशि है। जी हाँ, द्वादश भाव, ट्वेल्थ हाउस। तो ये द्वादश भाव भाव जो है अच्छा नहीं माना जाता, अशुभ है ये। और सूर्य अपनी शत्रु राशि में होंगे। सूर्य वैसे भी उनको क्रूर और पापी ग्रह की संज्ञा ज्योतिष में दी गई है। अब ये क्योंकि आप मिथुन लगन राशि के जो जातक हैं, आपके चार्ट में वैसे भी ये थर्ड हाउस के लॉर्ड हैं, जो कि वो भी अच्छा नहीं माना जाता है, शुभ हाउस नहीं होता, शुभ भाव नहीं है। तो अशुभ भाव का स्वामी होकर के अशुभ भाव में ही जाकर के बैठ रहा है। तो वहाँ पर जब ये बैठेंगे और वो भी अपनी शत्रु राशि में बैठेंगे, तो देखिए क्या होगा कि ये सबसे पहले आपको जो अपने आपको हम जो सुझाव हम आपको देना चाहते हैं वो ये है आपके लिए कि जो भी आपका अगर कोई लीगल मैटर चल रहा है, कोर्ट कचहरी से संबंधित मामला, तो इस 15 मई से 15 जून के बीच में, बल्कि 15 मई से 7 मई कहेंगे, क्योंकि 7 मई से तो सात पंद्रह जून, सात जून से 15 जून के बीच में तो बुध भी आ जाएंगे सूर्य के साथ। तो बुध जो है काफ़ी चीज़ों को एक तरीके से सही करेंगे, बिगड़ी हुई जो चीज़ें हैं। कोर्ट कचहरी से संबंधित मामले जो हैं 15 मई से लेके 7 जून के बीच अगर आप उनको टाल सकते हैं तो बहुत अच्छा है आपके लिए। और कोई अगर आप लोन आदि लेने की भी बात करेंगे या प्लानिंग आपकी रहेगी या किसी के साथ आपका फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ कोई डिस्कशन होगा, तो वहाँ पर भी आपको दिक्कतों का सामना, रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। हाँ, जैसा मैंने कहा कि 7 जून से जब बुध भी आ जाएंगे सूर्य के साथ, तब कुछ बातें आगे बढ़ सकती हैं। और आपको इतना भी बताना चाहेंगे कि आपके शत्रु भी आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, आपका अहित करने की कोशिश करेंगे, आपके ऊपर हावी होने की कोशिश करेंगे। लेकिन बुध जो है जब 7 जून को आएंगे सूर्यदेव के साथ, तो वो आकर के आपके शत्रुओं को भी शांत करेंगे और जो आपके रुके हुए कार्य हैं उनको भी गति देंगे। कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में भी आपको निश्चित रूप से थोड़ी बहुत राहत अवश्य दिलवाएंगे बुध, 7 जून से 15 जून के बीच में। उससे पहले हमने कहा कि आपके लिए समस्याएं रहेंगी। और अगर आप किसी भी प्रकार की कोई जर्नी करते हैं, शॉर्ट जर्नी या लॉन्ग डिस्टेंस जर्नी, तो उसमें भी आपका खर्चा अधिक होगा और इतनी लाभकारी भी सिद्ध वो नहीं होंगी। अब बात करेंगे जो कर्क लगन राशि के जातक हैं, कैंसर असेंडेंट बेस्ड जो जातक हैं उनके विषय में बात करेंगे और बताएंगे कि आपके चार्ट में जो सूर्यदेव हैं वो सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं, धन भाव के स्वामी हैं और ये एकादश भाव में बैठेंगे, लाभ भाव में। हालांकि शत्रु राशि है इनकी, लेकिन शत्रु राशि होते हुए भी क्योंकि धनेश हैं, ये आपको लाभ कराते रहेंगे। हालांकि हो सकता है कि बीच में थोड़ा बहुत अवरोध पैदा हो, लेकिन ये इनकम आपको अच्छी कराते रहेंगे, इनकम होती रहेगी। लेकिन यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं कर्क लगन के, उनके लिए थोड़ा सा परेशानियाँ बढ़ सकती हैं अपनी एजुकेशन से रिलेटेड। उनको कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है अपनी एजुकेशन से रिलेटेड, या कोई और दुविधाओं का सामना करना पड़ जाए किसी भी प्रकार की। तो यहाँ पर उन समस्याओं को फेस करने के साथ साथ ये कोशिश रहनी चाहिए कर्क लगन राशि के स्टूडेंट्स को कि भाई सूर्यदेव के कारण हमारी जो एजुकेशन है वो कहीं ना कहीं अफेक्टेड, गुरुजी ने बताया है कि हो सकती है, तो हमें अपनी एजुकेशन को बहुत गंभीरता से लेना है, पूरा फोकस हमें अपना अपनी एजुकेशन पर ही रखना है। और साथ में हम आपको उपाय भी देंगे, सभी को देंगे, अंत में देंगे। सभी बारह लगन राशि के जातक अगर वो उपाय करते हैं सूर्यदेव से संबंधित तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और हम तो आपको यही कहना चाहते हैं कि देखिए अभी जहाँ पर पंद्रह मई तक जो रहेंगे सूर्यदेव, वो तो स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब थी, अब तो उससे कहीं बहुत कम स्थिति एक तरीके से ख़राब रह गई है, बहुत कम, बहुत, यानी कि जो इनके दुष्प्रभाव थे उनमें काफ़ी कमी आ गई। और एक महीने बाद ये एक महीने का समय और निकल जाए वृषभ राशि का इनका, तो और अच्छे परिणाम आपको मिलने वाले हैं आगे आने वाले समय में सूर्यदेव के द्वारा। तो उपाय हम आपको देंगे, सूर्यदेव के उपाय सबको करने चाहिए। सूर्यदेव एक ऐसे ग्रह हैं। और अब आगे हम आपको बताना चाहते हैं कि देखिए अगर आप कर्क लगन राशि के जातक अपना जीविका चला रहे हैं, चाहे व्यापार करते हैं, चाहे कोई रोजगार में है, तो भी बहुत सोच समझ करके डिसीजन लें। और जहां अगर हो सकता है आपसे कर सकते हैं अगर आप, तो 15 मई से 7 जून के बीच में जो ये पीरियड है इसमें कोई बड़ा और महत्वपूर्ण डिसीजन अगर आप ना लें तो अच्छा रहेगा। हाँ, 7 जून से और 15 जून के बीच में आप वो डिसीजन ले लीजिए, बहुत अच्छे डिसीजन होंगे और स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा।
बुध के आने के कारण सपोर्ट मिलेगा स्टूडेंट्स को भी 7 जून से 15 जून के बीच। अब आगे बात करेंगे सिंह लगन राशि के जो जातक हैं, लियो असेंडेंट बेस जो जातक हैं, ये तो सिंह राशि है, सिंह राशि के तो लॉर्ड ही स्वयं सूर्यदेव हैं, तो लग्नेश हो गए, पूरे लगन चार्ट को गवर्न करते हैं सूर्यदेव। लेकिन अब ये लग्नेश होकर के कहाँ बैठेंगे? बैठेंगे टेंथ हाउस में, दशम भाव में। हालांकि शत्रु राशि है, लेकिन बावजूद इसके शत्रु राशि में होते हुए भी हम आपसे बताना चाहते हैं कि हालांकि देखिए जो माइनस पॉइंट इनका रहेगा वो तो यही रहेगा इनकी ओर से। जो नेगेटिव रिजल्ट्स की बात पहले कर लेते हैं कि सुख सुविधाओं की कमी आपको उसका एहसास रहेगा, या तो एक बात ये कह सकते हैं कि सुख सुविधाओं में कमी का होना, या फिर ये है कि सुख सुविधाओं के होते हुए भी उससे वंचित रहना, दूसरी बात ये भी कह सकते हैं। तो एक तो ये चीज़ रहेगी, और इसके अतिरिक्त ससुराल पक्ष या माता पक्ष से भी थोड़ा बहुत आप उधर से भी लेकर के थोड़ा बहुत तनाव दिमाग में, माइंड में आपके बनेगा। अच्छी बात क्या है? अच्छी ये है कि जो आपका कार्य क्षेत्र है सिंह लगन राशि के जातकों का, यानी आप एम्प्लॉय हैं, यानी जो रोजगार में हैं, या फिर व्यापार करते हैं, कोई बिजनेस आदि करते हैं, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है, जो भी आपकी जीविका है, वहाँ पर आपको निश्चित रूप से आपके कार्य क्षेत्र में आपको मान सम्मान की प्राप्ति सूर्यदेव के द्वारा जरूर होगी। और हो सकता है इस बात की भी, अगर ये थोड़ी इनकी और बेटर पोजीशन होती तो ये आपकी बहुत अच्छी पदोन्नति भी कराते, चांसेस तो अभी भी बनेंगे, लेकिन अभी जो चांसेस बनने की संभावना है वो इस प्रकार की है कि अगर आपका कोई, एक थोड़ा सा एग्जाम्पल दे करके आपको बता रहे हैं कि अगर आपका कोई एक सीनियर अधिकारी आपको प्रमोट करना चाहता है, आपका एलिवेशन करना, आपको एलिवेट करना चाहता है, तो वहीं पर पैरेलल वे में कोई दूसरे अधिकारी वो उसको रोकना चाहेंगे, वो इंटरेस्टेड नहीं होंगे कि आपको एलिवेट किया जाए। तो इस प्रकार की कुछ रहेगी, लेकिन बावजूद इसके कितना ही विरोध क्यों ना हो, कुछ ना कुछ बेनिफिट सूर्यदेव के द्वारा आपको अपने कार्य क्षेत्र में निश्चित रूप से मिलना ही है, चाहे वो अल्प मात्रा में ही क्यों ना हो। चाहे अगर आपको एलिवेट एलिवेशन भी आपका नहीं होता है तो आपके अधिकारों में वृद्धि हो जाएगी, आपकी पावर्स भी बढ़ सकती हैं। और अगर आप व्यापारी हैं, आप कहेंगे व्यापार के लिए तो बता नहीं रहे, तो व्यापारी अगर आप हैं तो हम आपको यही बताना चाहते हैं कि देखिए आपके जो क्लाइंट्स हैं, व्यापारी के लिए तो क्लाइंट ही गॉड होता है, कस्टमर, तो कस्टमर्स आपके बढ़ेंगे, कस्टमर और आपके बीच में अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, एक ट्रस्ट जो होता है वो बनेगा, और जब एक ट्रस्ट बन जाता है तो व्यापार की गति भी बढ़ती है। तो वो स्थिति आपके साथ भी रहेगी।
अब आगे बात करते हैं कन्या लगन राशि के जातकों के लिए, विर्गो असेंडेंट बेस्ड जो जातक हैं। तो साथियों, आप कन्या लगन राशि के जो जातक हैं, आपके चार्ट में जो सूर्य देव हैं वो द्वादश भाव के लॉर्ड हैं, ट्वेल्थ हाउस के। अशुभ भाव है, ये अशुभ घर है, उसके लॉर्ड हैं और ये बैठेंगे नवम भाव में, त्रिकोण में। और जब ये वहाँ पर बैठेंगे, कहने को तो जैसा मैंने कहा कि उनकी अपनी शत्रु राशि है, लेकिन एक बात मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ अपनी इस चर्चा के दौरान, वो इसीलिए कि ताकि चीज़ें आपको थोड़ा स्पष्ट हो जाए, कन्फ्यूज़न ना रहे कि देखिए अभी जो स्थिति सूर्यदेव की है, यानी कि वो अपनी कहने को तो उच्च राशि में, लेकिन साथ में उनके राहु जैसे पापी और उनके शत्रु ग्रह बैठे हुए हैं जिसने दोष पैदा कर दिए हैं, जिसका दुष्प्रभाव सभी बारह लगन राशि के जातकों को किसी न किसी रूप में उठाना पड़ रहा है आज भी, और ये पंद्रह मई तक रहेगा जब तक ये सूर्यदेव अपनी राशि से निकल करके वृषभ राशि में ना आ जाए। बात तो इस समय वृषभ राशि की हो रही है परिणामों के विषय में कि किस प्रकार के रिजल्ट्स आपको मिलेंगे, लेकिन उससे काफ़ी बेटर पोजीशन में आ जाएंगे सूर्य, अब जिसकी हम चर्चा आपसे कर रहे हैं इस प्रोग्राम में कि भाई वो वृषभ राशि में रहेंगे पंद्रह मई से पंद्रह जून तक, तो ये स्थिति उनकी पहले से काफ़ी बेटर रहेगी। और आने वाले समय में एक महीने यहाँ रहने के बाद जब ये दोबारा अपना राशि परिवर्तन करेंगे तो और इनकी बेटर पोजीशन होगी। लेकिन हम आपको उपाय भी देंगे। सूर्यदेव के उपाय तो सबको वैसे भी करने चाहिए, चाहे सूर्यदेव की कृपा यानी कि सूर्यदेव आपकी कुंडली में अच्छे हैं या नहीं हैं, वो मैटर नहीं करता। आप सूर्यदेव को तो हमेशा प्रसन्न रखिए, क्योंकि सूर्यदेव नौ ग्रहों के राजा हैं और इनकी कृपा से ही जीवन चलता है। हमारे अंदर पराक्रम जो आता है वो मंगल और सूर्य के कारण ही आता है। एनर्जी जो हमें मिलती है वो सूर्य से मिलती है, तो हम सभी जानते हैं। तो इसलिए सूर्यदेव को प्रसन्न करना हमारे लिए बहुत अनिवार्य हो जाता है, ताकि हम अपना जीवन अच्छी तरीके से जी सकें, एक स्वस्थ जीवन जी सकें और सक्सेसफुल हम अपना लाइफ लीड कर सकें। तो हम वो उपाय कुछ छोटे छोटे आपको ज़रूर देंगे अंत में, वो आप ज़रूर करें। तो देखिए, कन्या लगन राशि के जातकों की बात चल रही है कि नवम भाव में ये रहेंगे अपनी वृषभ राशि में पंद्रह मई से पंद्रह जून के बीच, तो स्थिति कैसी रहेगी। देखिए, जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं स्टूडेंट्स, जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं, मैं इतना कहना चाहता हूं कि हायर एजुकेशन को लेकर के आप अगर परिश्रम अधिक करते हैं, अपने अध्ययन को कर, करने के लिए, अध्ययन करने के लिए परिश्रम अधिक करते हैं, तो निश्चित रूप से आपको बियॉन्ड एक्सपेक्टेशंस जो है रिजल्ट्स मिल जाएंगे। यानी कि जिसकी आपको उम्मीद भी नहीं होगी, इतने बेटर रिजल्ट्स आप निकाल के ले जाएंगे। लेकिन उसके लिए शर्त यही है कि आपको कठिन परिश्रम करना होगा। थोड़े बहुत परिश्रम करके आप अगर सोचें कि भाई मैं बहुत बेटर रिजल्ट्स ले लूँगा, तो वो तो नहीं हो पाएगा। सूर्यदेव हैं, रिजल्ट्स बहुत बेटर देंगे, लेकिन आपसे परिश्रम भी की भी उम्मीद रखते हैं वो कन्या लगन राशि के जातकों से जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं। दूसरी बात, ये तो एक बात हुई। दूसरी बात यह कि देखिए, आपका जो पराक्रम है, तो पराक्रम भी आपका बढ़ाएंगे, ऐसी बात नहीं है, पराक्रम में वृद्धि होगी। और पराक्रम में वृद्धि के साथ साथ जो शॉर्ट डिस्टेंस जर्नी भी अगर आप करते हैं तो वो भी आपके लिए मिली जुले रिजल्ट देगी। कहीं कभी लाभ मिल जाएगा, कभी एक तरीके से एवरेज रिजल्ट आएगा, तो इस प्रकार रहेगा। लेकिन आपका एनर्जी लेवल, आपका पराक्रम अच्छा रहेगा, बना रहेगा और भाग्य का साथ तो मिलेगा, ऐसा नहीं है, भाग्य का भी साथ तो मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा उसमें बीच बीच में कुछ रुकावट या कमी का भी एहसास आपको होता रहेगा। रुक रुक करके सपोर्ट मिलेगा भाग्य का। ये स्थिति आपकी रहने वाली है। अब बात करेंगे हम आपके साथ जो तुला लगन राशि के जातक हैं उनके विषय में, यानी कि जो लिब्रा असेंडेंट बेस्ड जातक हैं। सूर्यदेव के राशि परिवर्तन करने के उपरांत आप तुला लगन राशि के जातकों को वे किस प्रकार के परिणाम देंगे 15 मई 2023 से लेकर के 15 जून 2023 के बीच में। और मैंने ये भी कहा है कि 7 जून से लेके 15 जून तक बुध भी उनके साथ रहेंगे। ये एक अच्छा, हालांकि बहुत शॉर्ट पीरियड है ये, 7-8 दिन का पीरियड है ये, 9 दिन का, 8-9 दिन का, लेकिन चलिए जो भी है उसमें अच्छे रिजल्ट्स आपको मिल जाएंगे। अब किस रूप में मिलेंगे ये हम अब जानने की कोशिश करते हैं। आप तुला लगन राशि के जो जातक हैं उनके लिए देखिए, आपके तुला लगन राशि के जो जातक हैं आपके चार्ट में सूर्यदेव लाभ भाव के स्वामी हैं, आपके इनकम के घर के लॉर्ड हैं, और ये बैठेंगे अष्टम भाव में, एट्थ हाउस में। तो थोड़ा यहां बैठना इनका आप तुला लगन राशि के जातकों के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि लाभेश है, तो लाभ में कुछ ना कुछ कमी कहीं ना कहीं से हो सकती है। हालांकि 7 जून से और 15 जून का जो ये समय होगा उसमें तो आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति कहीं ना कहीं से अवश्य हो जाएगी, लेकिन 15 मई से और 7 जून के जो बीच का समय है उसमें थोड़ी सी धन के आगमन में कमी रहेगी या रुकावट कह सकते हैं या बाधा कह सकते हैं। दूसरी बात, घर परिवार के जो सदस्य हैं उनके साथ भी थोड़ा सा मनमुटाव या मतभेद या मनभेद रहेगा। और इसके साथ ही अगर आप कोई अपने धन की सेविंग वगैरह करना चाहते हैं, मनी सेविंग्स करना चाहते हैं, या कहीं अपने पैसे को इन्वेस्ट करना चाहते हैं अच्छी जगह, तो आपसे ये कहेंगे कि देखिए इन्वेस्टमेंट तो आपका हो जाएगा, एक तो जल्दबाजी ना करें उसमें करने में, बहुत सोच समझ करके अपना पैसा इन्वेस्ट करें, नंबर एक। नंबर दो बात ये, किसी अच्छे एक्सपर्ट की राय पर ही ये कार्य करें। और दूसरी बात आपको इसके अलग ये भी बता दें कि ये समय शेयर मार्केट या म्यूचुअल फंड जैसी जगहों में पैसा इन्वेस्ट करने का नहीं है आपके लिए, क्योंकि उसमें आपको रिटर्न नहीं मिल पाएगा इस अवधि में, जब तक सूर्य बैठे हैं शुक्र की राशि वृषभ में।
जी हाँ, तब तक नहीं मिल पाएगा। बस इतना है कि 7 जून से और 15 जून के बीच में जब बुध का इनको साथ मिलेगा तो उस समय पर कुछ परिस्थितियां चेंज होंगी, थोड़ा सा आपके लिए परिस्थितियां बेटर हो जाएंगी। जिन चीज़ों को लेकर के अभी हमने निगेटिव रिजल्ट्स की बात करी है वहाँ पर कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको मिलने आरंभ होंगे। लेकिन क्योंकि समय बहुत थोड़ा सा है, 7 जून से 15 जून का बीच का समय है, तो उसमें कितना लाभ मिल जाएगा, कितना दे देंगे। तो इसीलिए हम आपसे यही कहना चाहते हैं कि बहुत सोच समझ करके करें पैसा, और शेयर मार्केट और म्यूचुअल फंड जैसी जगहों पे इस महीने अभी ना करें, थोड़ा और वेट कर लें आप। तो ये स्थिति रहेगी। साथ ही आपके जो घर के बुजुर्ग हैं उनकी भी नाराज़गी आपको फेस करनी पड़ सकती है, उन उनको आपसे कुछ ना कुछ किसी ना किसी रूप में शिकायत रह सकती है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और घर परिवार के सदस्यों के साथ मैंने कहा कि थोड़ा सा मनभेद और मतभेद होने की भी संभावना से इनकार नहीं कर सकते। आगे बात करेंगे जो वृश्चिक लगन राशि के जातक हैं, स्कॉर्पियो असेंडेंट बेस जो जातक हैं, आपके चार्ट में सूर्यदेव दशम भाव यानी टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के और ये सप्तम भाव में आकर के बैठेंगे। हालांकि इनकी शत्रु राशि है सप्तम भाव में बैठना, लेकिन उसके बावजूद भी ये आपको कार्य क्षेत्र से संबंधित अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति जरूर कराएंगे, अवश्य कराएंगे 15 मई से 15 जून के बीच में। और जब 7 जून को इनके साथ बुध भी आ जाएंगे 15 जून तक, हालांकि वो समय बहुत थोड़ा है, छोटा समय है, उसमें भी आपके और अच्छे कार्य होंगे, आपको उन्नति भी हो सकती है, आप अच्छी सफलता प्राप्त करेंगे अपने कार्य क्षेत्र से संबंधित, और कुछ नए रास्ते भी आपके लिए खुल सकते हैं उन्नति के। मतलब कुल मिलाकर के अगर हम कहें कि ये सूर्यदेव का जो राशि परिवर्तन है, वृषभ राशि में उनका आना आप वृश्चिक लगन राशि के जातकों के लिए विशेष रूप से कार्य क्षेत्र के लिए अच्छे परिणामों की प्राप्ति कराने वाला है। और इसके अतिरिक्त जो आपका व्यक्तित्व होगा, आपका जो फेस होगा, उस पर भी उस एक तरीके से लोग आपके व्यक्तित्व से प्रभावित होंगे। आपके एक चेहरे पर अलग तेज के तेज होगा और लोग इस बात को लेकर के बहुत ही आपसे प्रभावित रहेंगे। और प्रभावित के साथ साथ आप अगर एक टीम को लीड कर रहे हैं तो बहुत सक्सेसफुली लीड करेंगे, क्योंकि जिस टीम को लीड कर रहे हैं वो टीम आपको पूरा फॉलो करेगी और पूरे ईमानदारी से करेगी। तो ये बहुत बड़ी बात है। कई बार ये होता है कि लीडर जो लीड करना चाहता है जिस तरीके से टीम नहीं करती।
उन्हें कुछ आपत्तियां होती हैं, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं दिखता। यहाँ तो आपकी जो टीम है आपको पूरी तरह से फॉलो करेगी और आप बहुत अच्छी तरीके से सक्सेसफुली अपनी टीम को लीड करेंगे। लेकिन बस थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि वैवाहिक जीवन में थोड़ी सी कटुता का अनुभव आप कर सकते हैं, तो लेकिन सात जून से जब बुध आ जाएंगे साथ में तो उसमें भी कमी आ जाएगी, नहीं वो भी चीज़ें दूर होंगी, वहाँ भी आपको थोड़ा शांति और सुकून मिलेगा। अब आगे बात करेंगे जो धनु लगन राशि के जातक हैं, सैजिटेरियस असेंडेंट बेस्ड जो जातक हैं, आपके चार्ट में सूर्यदेव जो हैं वो नाइन्थ हाउस के लॉर्ड हैं, नवम भाव के। लेकिन ये कहाँ जाकर के बैठ रहे हैं? छठे भाव में, षष्ठ भाव में एक महीना रहेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर इनके रहने पर, क्योंकि भाग ये भाग्येश है, भाग्य का स्वामी षष्ठ भाव में आ जाएगा तो ये भी एक तरीके से अच्छा नहीं है। लेकिन चलिए, जब ये यहाँ बैठेंगे आकर के तो कुछ ना कुछ तो आपका अवश्य फायदा कराएंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, आप धनु लगन राशि के जातकों के लिए सूर्यदेव जो आपके शत्रु हैं, जो आपके विरोधी हैं, जो आपको किसी ना किसी रूप में नुकसान पहुंचाने की इच्छा रखते हैं, ये उनको शांत रखेंगे, उनको सक्सेस नहीं होने देंगे उनकी प्लानिंग में। दूसरी बात, कोर्ट कचहरी से संबंधित यदि आपका कोई मैटर है, चल रहा है, कोर्ट में कोई केस आदि चल रहा है या कोई कुछ भी कोई ऐसा मसला है, वहाँ पर भी आपको आपके अनुकूल जैसा आप सोचते हैं, जैसा आप चाहते हैं, लगभग लगभग वैसे ही रिजल्ट्स आपको दिलवाएंगे। हालांकि उसके लिए थोड़ी आपको भागदौड़ अवश्य करनी पड़ेगी, एफर्ट तो डालने पड़ेंगे, लेकिन अंततः गोत्वा फाइनली रिजल्ट्स जो है वो आपके अनुरूप होंगे, आपके फेवर में होंगे। दूर दराज की यात्राएं अगर आप करते हैं तो वो आपके लिए खर्चीली होंगी, उसमें आपका पैसा खर्च होगा। ये नहीं है कि भाई आप आराम से यात्रा कर रहे हैं, खर्चा कहीं और से मिल रहा है, ऐसा नहीं है। यात्राएं एक्सपेंसिव रहेंगी अगर आप करेंगे तो। और जहां तक भाग्य का प्रश्न है तो भाग्य का साथ थोड़ा बहुत अभी उसमें अवरोध तो रहेगा कहीं ना कहीं, लेकिन सात जून से, जैसा मैं कह रहा हूं कि सात जून से पंद्रह जून के बीच में जब बुध आ जाएंगे तो आपके भाग्य को भी उससे सपोर्ट मिलेगा, भाग्य का भी साथ मिलेगा। ये स्थिति रहेगी सूर्यदेव के राशि परिवर्तन करने के उपरांत आप धनु लगन राशि के जातकों के लिए सूर्यदेव की ओर से। आगे बात करेंगे कि अगर आप मकर लगन राशि के जातक हैं तो आपके चार्ट में सूर्यदेव जो हैं ये एट्थ हाउस के लॉर्ड हैं और एट्थ हाउस के लॉर्ड होकर के ये पंचम भाव में बैठेंगे पंद्रह मई से लेकर पंद्रह जून के बीच अपनी शत्रु राशि वृषभ में। तो जब ये यहाँ बैठेंगे तो यहाँ बैठ करके देखिए, छात्रों के लिए सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा जो मकर लगन राशि के स्टूडेंट्स हैं कि आप स्टूडेंट्स अगर अपनी पढ़ाई पर, अपनी एजुकेशन को लेकर के, अपनी स्टडी को लेकर के बहुत सीरियस रहेंगे, पूरा फोकस आपका अपनी स्टडी पर रहेगा, तो ये मान करके चलिए कि बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति आपको होने जा रही है। और कोई बड़ी बात नहीं कि आपको उस अपने उस पढ़ाई के रिजल्ट्स के लिए कोई अच्छा कोई अवार्ड वगैरह, कोई अच्छा सर्टिफिकेट वगैरह, कोई एप्रिसिएशन लेटर वगैरह मिल जाए। बात कर लेते हैं संतान के केस में माता पिता से कि आपकी जो संतान है, अगर उसने भी अपना पूरा, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, पढ़ाई के क्षेत्र से हैं या जीविका चला रहे हैं, जो भी कुछ कर रहे हैं, जहाँ पर भी जो भी चल रहा है उनका, अगर उन्होंने गंभीरतापूर्वक अपने एफर्ट डाले तो इतने अच्छे रिजल्ट्स पर मिलने वाले हैं, प्राप्त होंगे सूर्यदेव के कारण कि आपको भी उन पर प्राउड फील होगा। प्राउड फील करेंगे आप अपने बच्चों पर। इतना सूर्यदेव करा देंगे शत्रु राशि में होने के बावजूद। हाँ, इतना ज़रूर है कि देखिए जो इनकम है या जो देखिए एक तो मित्र हैं जो आपके, उनसे ज़रा सावधान रहिए। मित्रों की ओर से थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा आपको, अन्यथा कुछ ना कुछ आपको मित्रों की ओर से एक तरीके से कष्ट पहुंच सकता है, तकलीफ। दूसरी बात यह कि इनकम जो है आपकी, इनकम भी 15 मई से और 7 जून के बीच में या तो प्रभावित रहेगी या उसमें कमी रहेगी या बाधित रहेगी, लेकिन 7 जून से आपकी इनकम भी आपको आरंभ हो जाएगी मिलनी, धन का आगमन भी होना शुरू हो जाएगा। अब बात करेंगे कुंभ लगन राशि के जातकों के लिए। एक्वेरियस असेंडेंट बेस्ड जो पर्सन्स हैं, आपके चार्ट में सूर्यदेव सप्तम भाव यानी सेवेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के और फोर्थ हाउस में बैठेंगे 15 मई से 15 जून के बीच। प्रिय साथियों, देखिए जब ये यहाँ पर बैठेंगे चतुर्थ भाव में, तो आपकी जो माता है, माता के को लेकर के थोड़ा बहुत टेंशन, तनाव दिल और दिमाग में रहेगा आपके। और जो आपका ससुराल पक्ष है, ससुराल पक्ष की ओर से भी कोई ऐसा समाचार आपको मिल सकता है या कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं आपके और उनके बीच में जिससे आपका थोड़ा सा मन जो है वो परेशान हो, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत सुन करके बातों को या कुछ इस तरीके से होता है, थोड़ी इरिटेशन होती है कुछ इस तरीके की। और आपको कार्य क्षेत्र की बात बताएं, कुंभ लगन राशि के जो जातक हैं, कार्य क्षेत्र में भी 15 मई से 7 जून के बीच में अगर आप अपने कार्य क्षेत्र में स्ट्रगल करते हैं, संघर्ष करते हैं, तो निश्चित रूप से रिजल्ट्स आपकी मुट्ठी में होंगे, इतना मैं आपसे कह सकता हूं। सब जगह फिर आपको पॉजिटिविटी नजर आएगी।
सभी का व्यवहार आपके प्रति अच्छा रहेगा, आप सक्सेसफुली अपने कार्यों को पूरा भी कर पाएंगे। लेकिन उसके लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा, मेहनत अधिक करनी पड़ेगी, परिश्रम अधिक करना पड़ेगा। ये सभी पॉजिटिव रिजल्ट्स तभी आपको मिल पाएंगे, चाहे आप व्यापार कर रहे हैं या रोजगार। परिश्रम की आवश्यकता रहेगी 15 मई से विशेष रूप से 7 जून तक। 7 जून से और 15 जून के बीच का जो समय होगा उसमें जितना भी संघर्ष आपने किया है 15 मई से लेके, उसके जिस जिसको कहते हैं ना कि भाई फ्रूटफुल रिजल्ट्स, वो आपको मिलने वाले हैं 7 जून से 15 जून के बीच में, जितना भी आपने संघर्ष किया है 15 मई से उसके। अब आगे बात करेंगे कि भाई कुंभ लगन राशि के जो जातक हैं आपके वैवाहिक संबंध कैसे रहेंगे। तो देखिए, वैवाहिक संबंध तो क्योंकि शनिदेव की दृष्टि पड़ रही है तो संबंध तो कहीं ना कहीं प्रभावित तो हैं, रहेंगे, लेकिन फिर भी 7 जून से लेकर 15 जून के बीच में निश्चित रूप से थोड़ी बहुत उसमें जो कम, कमियां हैं, खामियां हैं, वो दूर होंगी और आपको एक तरीके से कुछ सुकून मिलेगा, कुछ चीज़ें आपके अनुसार होंगी कि ताकि दोनों में एक आपके बीच में अंडरस्टैंडिंग थोड़ी बहुत ज़रूर बनेगी कुछ चीज़ों को लेके। और अब बात करेंगे अंत में मीन लगन राशि के जो जातक हैं, पाइसिस असेंडेंट बेस जो जातक हैं, आपके चार्ट में जो सूर्य देव हैं ये षष्ठ भाव के लॉर्ड हैं, सिक्स हाउस के लॉर्ड हैं ये, और ये थर्ड हाउस में बैठेंगे। थर्ड हाउस में बैठ करके ये आप मीन लगन राशि के जातकों को किस प्रकार के रिजल्ट देंगे, देखिए आपको बता दें, जितने भी ऐसे लोग हैं जो इन क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, जैसे कि पब्लिशिंग का क्षेत्र हो गया, जैसे कि आपके ये राइटर्स हैं, उपन्यासकार हैं, या थिएटर पे काम करते हैं, थिएटर में स्टेज पर परफॉर्म करते हैं, ये इस तरीके के जितने भी पोइट हैं, ये इस तरीके के जितने लोग हैं, इनको अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त करने के लिए कुछ एफर्ट अधिक मात्रा में करना पड़ेगा। दूसरी बात कि आप मीन लगन राशि के जातकों का जो एनर्जी लेवल है वो अच्छा रहेगा इस ड्यूरेशन में जब तक सूर्य यहाँ रहेंगे। साथ कर साथ की साथ बात करते हैं कि भाई भाग्य की स्थिति कैसी रहेगी। भाग्य का भी मिला जुला सपोर्ट आपको मिलता रहेगा और जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उनको भी अगर वो परिश्रम अधिक करेंगे, पूरा फोकस उनका अपनी पढ़ाई पर रहेगा, तो बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति भी आपको जरूर हो पाएगी।
ये भी बात रहेगी। छोटे भाई बहनों का सहयोग और प्यार मिलेगा, लेकिन मिला जुला उनकी तरफ से रेस्पॉन्स रहेगा जब तक सूर्यदेव यहाँ रहेंगे वृषभ राशि में। तो आप मीन लगन राशि के जातकों के लिए कुछ इस प्रकार के रिजल्ट सूर्यदेव के रहते हुए रहेंगे। और आपको बताना चाहेंगे कि कार्य क्षेत्र में भी कुछ अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति आपको सूर्यदेव के द्वारा जरूर होगी, निश्चित रूप से होगी। और जो भी शत्रु हैं आपके या विरोधी हैं वो भी शांति रहेंगे। हालांकि अभी तक तो शांत नहीं है, लेकिन अब सूर्यदेव के कारण जब से वो यहाँ आएंगे थोड़ा बहुत उसमें कमी जरूर आएगी। तो ये था मेरे प्रिय साथियों, आप बारह लगन राशियों के जातकों पर पड़ने वाले प्रभाव सूर्यदेव के राशि परिवर्तन करने के उपरांत जब वो वृषभ राशि में जाएंगे पंद्रह मई को और पंद्रह जून तक वहाँ रहेंगे। तो अब हम आपको बताने वाले हैं कि सूर्यदेव से संबंधित वो आसान और सरल उपाय जो हर व्यक्ति को करने चाहिए, हर व्यक्ति को करना चाहिए और हमेशा करना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति होती रहे, प्यार मिलता रहे, तो ये कार्य आपको कभी नहीं छोड़ने चाहिए। सबसे पहला कार्य तो ये है, सूर्यदेव को प्रसन्न करने के लिए उनको जल अर्पित करें, तांबे के कलश से करें। और साथ ही साथ सुबह उठते ही सूर्यदेव को प्रणाम करें। सबसे पहला कार्य ये करें। और प्रणाम अगर कर रहे हैं तो अगर प्रणाम करते करते इस मंत्र का जप भी कर लेते हैं तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं। ओम घृणी सूर्याय नमः, कम से कम ग्यारह बार, नहीं तो एक, एक सौ आठ बार। या अगर आप सुबह के टाइम सिर्फ नमस्कार ही कर रहे हैं तो जब स्नान आदि से निवृत्त होकर के आप जल अर्पित करते हैं सूर्यदेव को, तब एक सौ आठ बार सूर्यदेव के इस मंत्र का आप उच्चारण जप कर सकते हैं, ओम घृणी सूर्याय नमः। दूसरी बात कि अगर घर में आपके कोई बुजुर्ग हैं, मान लीजिए आपके पिता हैं या पिता नहीं है, कोई पिता तुल्य कोई बुजुर्ग हैं, आप प्रातःकाल उठ करके अगर उनके पाँव छूते हैं तो आप ये मान करके चलिए कि सूर्यदेव आपसे प्रसन्न होंगे, उनकी कृपा सीधी सीधी आपको मिलेगी। तो ये बस छोटे छोटे उपाय आप करें, देखिए सूर्यदेव की कृपा कितनी जीवन में आपको मिलती है। तो मेरे प्रिय साथियों, ये थी चर्चा सूर्यदेव के राशि परिवर्तन को लेकर के। आपको पसंद आई होगी, हमें पूरा विश्वास है। और अगर आपको पसंद आई है तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे भी लोग इस जानकारी का लाभ उनको भी मिल सके। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में भी जो भी एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड हमारे वीडियोस बनते हैं उनकी नोटिफिकेशन और वे सारे वीडियोस आप तक सीधे पहुंच पाएँ, तो फिर आपको करना यह है कि बेल आइकन को पुश कर दीजिए। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।